सो वेलकम फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो है वो है आप सबके नाम जिन्हें डिजिग्नेट किया गया है as a planning officer from their respective zones. और uh, इस वीडियो में एज ए planning officer हमारा रोल क्या रहेगा, किस तरह हम uh, अपने सर्वेयर को जो हमारे अंडर सर्वेयर है या सर्वेयर्स एक से ज़्यादा हो सकते हैं जितने भी हैं, उन्होंने जो सर्वे की होगी उसको हम कैसे approve करेंगे फ्रॉम web portal. क्योंकि approve करने के लिए मोबाइल ऐप जो तलाश ऐप बनी हुई है प्ले स्टोर में, वहाँ पे approve disapprove के लिए कोई ऑप्शन नहीं है। तो approve और disapprove as a planning officer जो हम हमारी पहली रेस्पॉन्सिबिलिटी है वो हमें web portal से ही करना होगी। और वो किस तरह करेंगे हम, तो वो स्टेप्स आपके लिए इस वीडियो में है। तो इसलिए ये वीडियो स्टार्ट से एंड तक देखना ज़रूरी है बिना स्किप किए हुए। और आप पे फ़र्ज़ बनता है कि दूसरों के साथ भी, दूसरे planning officer जो जितने भी हैं उनके साथ भी शेयर करें, हो सकता है किसी के काम आए। जो नॉन टेक्निकल हमारे साथी है उनके लिए भी बिल्कुल आसान तरीका मैंने यहाँ पे इस वीडियो में दिखाने की कोशिश करनी है मुझे। तो मैं कोशिश करता हूँ कि हर एक को समझ आए और वो खुद बिना किसी की हेल्प लिए ये काम कर सकेंगे। कोई मुश्किल नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो आप स्टार्ट से एंड तक बने रहिए। तो आप प्लानिंग ऑफिसर इस तरह हम करेंगे मोबाइल में। तो बिना वक्त ज़ाया किए हम डायरेक्टली पोर्टल पे आ रहे हैं, आप भी आएंगे। Then portal पे आने के बाद सबसे पहला काम लॉगिन का होगा। आप अगर आपके पास लैपटॉप है, आप लैपटॉप से या डेस्कटॉप से लॉगिन कर सकते हो, बट मेजॉरिटी के पास लैपटॉप नहीं है तो वो अपने मोबाइल के वेब ब्राउज़र से कर सकते हैं, क्रोम ब्राउज़र से आसानी के साथ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें तलाश, यहाँ पे देखिए Talaash-JK dot O R G address लिखना है, then enter करके लॉगिन करना है। लॉगिन लॉगिन में आप अपना यूज़र आईडी जो आपको जेड एन ओ से मिला है, जोनल नोडल ऑफिसर से अलॉट किया गया होगा एज ए planning officer, वही वाला हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्जांपल मैं एक डमी आईडी से कर रहा हूँ, बट आपको अपने ही आ, जो आपको अलॉट हुआ है उसी आईडी से करना होगा। तो मैं यहाँ पे इस वाले आईडी से कर रहा हूँ। देखिए एज अ planning officer मैंने पोर्टल ओपन किया है, तो इस तरह से आपका पोर्टल वहाँ पे ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो पीओ यानी planning officer के आईडी से मैंने लॉगिन किया है। तो ये इस तरह का इंटरफेस आपके सामने भी आएगा। आपको सबसे पहले डैशबोर्ड अगर देखना होगा तो कौन सा वाला dashboard, household dashboard, children dashboard, monitoring dashboard, revenue village dashboard, ये सारे डिटेल्स आप देख सकते हो। यानी जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन की अगर मैं हाउस होल्ड डैशबोर्ड यहाँ पे देखूँगा तो जितने भी हाउस होल्ड हाउस होल्ड्स की सर्वे हो चुकी है मेरे इस एरिया में, क्योंकि जब आप as a planning officer login करते हो तो आपको अपना ही एरिया, अपना ही विलेज, रेवेन्यू विलेज या जिसके लिए आप चुने गए हो वही डिटेल्स आपके सामने आएंगे। तो इसी तरह चिल्ड्रन डैशबोर्ड यानी एक हाउस होल्ड में दो या चार चिल्ड्रन हो सकते हैं, तो इसमें आप चिल्ड्रन डिटेल्स देख सकते हो। जैसे अगर मैं इस तरह दिखाने की कोशिश करूँगा, ऐसे में हाउस होल्ड डिटेल्स देख रहा हूँ तो इस मेरे इसमें आएगा कि कितनी total number of household survey हो चुके हैं। तो यहाँ पर देख पाएंगे हम अभी तक एक हो चुका है हाउस होल्ड। तो ये जस्ट डेटा देखने के लिए है, बाकी जो काम है वो हमें यहाँ पे करना है सर्वे में। ये जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए डैशबोर्ड है। सर्वे में जाएंगे हम तो सर्वे में यहाँ पे हाउस होल्ड इंफॉर्मेशन सबसे पहले जो हमारा जो सबसे पहला काम है वो है हाउस होल्ड इंफॉर्मेशन में, बट सर्वे टैग के अंडर ही आएगा। यानी किस किस हाउस होल्ड की मेरे सर्वेयर्स ने या एक सर्वेयर ने या सारे सर्वेयर्स ने काम किया है। तो मैं ये जब हाउस होल्ड इंफॉर्मेशन में जा रहा हूँ तो इसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले होगा डिस्ट्रिक्ट, जोन, क्लस्टर, पंचायत हल्का, विलेज, हैबिटेशन। तो जिस डिस्ट्रिक्ट के लिए मैं मुझे सिलेक्ट किया गया होगा तो ऑटोमेटिकली मुझे ये सिलेक्ट नहीं करना पड़ेगा, डायरेक्टली मैं इसी पे पहुंचूंगा। यानी दूसरा कोई, या अगर मैं यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ एक विलेज जिसके लिए मैं इस वक्त सिलेक्ट हूँ तो वो ये है, और कोई यहाँ पे ऑप्शन नहीं है, बाकी सारे ऑप्शंस डिसेबल रहेंगे। इसी तरह कोई और डिस्ट्रिक्ट का मैं नहीं देख पाऊँगा बिकॉज सारे डिसेबल है। Only one district is enable, that is Ganderbal. तो यहाँ पे ज़्यादा, बट यहाँ पे जो है हैबिटेशन में, हैबिटेशन मेरे अंडर बहुत सारे हो सकते हैं। एक विलेज के कोई बड़ा विलेज होगा उसमें पाँच या आठ हैबिटेशंस हो सकते हैं, कोई छोटा विलेज होगा उसमें एक या दो ही हो सकते हैं। तो अगर मैं चाहता हूँ कि मैं अपने विलेज के सारे सर्वेयर्स का डेटा एक साथ देख पाऊँ कि total number of house holders आज दिन में या टोटल आज तक कितने हुए, तो मैं हैबिटेशंस ऑल सिलेक्ट करके ये इस तरह का इंटरफेस देख पाऊँगा हर एक आईडी से जो भी आया होगा। बट अगर मैं पर्टिकुलरली किसी एक हैबिटेशन से अपने सर्वेयर का काम देखना चाहता हूँ तो मैं इस तरह देख पाऊँगा, एक एक करके सिलेक्ट करके देन फिल्टर करना है। तो मैं वैसे अभी स्टार्ट नहीं हुआ, जैसे जस्ट डमी है, तो एक हैबिटेशन मैंने उठाई और मैंने इसमें पहले एज अ सर्वेयर खुद ही एंट्रीज की है, जैसे आप यहाँ पे देख पाते हो। एज अ planning officer आपका रोल है कि इस सर्वे को यूँ ही जाके approve नहीं करना है, पहले हमें यह देखना है सारी डिटेल्स फिल्ड है कि नहीं है। For example house hold code इसने थ्री डिजिट का दिया है, हर एक हाउस होल्ड हाउस होल्ड यहाँ पे तीन है तो तीनों को डिफरेंट कोड मिला है। Then household name, district, zone, cluster, ये सब है, panchayat, village, habitation, household, gender. नहीं, इसमें ज़्यादा ये सीखने की कोई बात नहीं है, ये नोन चीज़ें हैं, ये आपके सर्वेयर ने की होगी। इन केस आपके सर्वेयर ने यहाँ पे नाम लिखा होगा, बाकी अब कुछ कुछ इसमें फिल नहीं किया गया, यानी ब्लैंक इंफॉर्मेशन दी है, तो उस सूरत में आप disapprove कर सकते हो। जैसे एक का मैंने किया है और इसका अप्रूव्ड है, और जो पहला वाला है टॉप पे, यहाँ पे हम देखेंगे household code one fifty one five zero, household head का नाम मैंने रखा है मुजफ्फर अहमद। और इसकी डिटेल्स जब मैं आगे चल के देखता हूँ, एज वाइज डिटेल्स, कितने बच्चे हैं इस घर में, ये सारी डिटेल्स है। और लास्ट पे देख रहा हूँ कि इसका स्टेटस क्या है, अप्रूवल स्टेटस अभी पेंडिंग है, क्योंकि मैंने अभी इसको approve या disapprove नहीं किया है। मैं ये भी देख सकता हूँ कि ये किस आईडी से इंफॉर्मेशन मिली है, यानी सर्वेयर कौन सा सर्वेयर है जिसने ये इंफॉर्मेशन अपलोड की है। तो यहाँ पे सर्वेयर आईडी दानिश अहमद या जैद लिखा है, उसने सर्वे करके ये इंफॉर्मेशन सबमिट की है। तो अब मुझे जो एक्शन करनी है, सबसे पहला काम आ, मेरा इस सर्वे को approve करना है। तो यहाँ पे एक्शन बटन दबा के यहाँ पे आप देखिए एक्शन बटन के नीचे जो ड्रॉप डाउन मेनू है, यहाँ पे तीन लाइन्स पे मुझे इस सर्वे के लिए पहले यहाँ क्लिक करना होगा। दो ऑप्शंस मेरे पास है, एडिट एंड approve और disapprove.
एडिट उस सूरत में अगर मुझे लगता है किसी जगह थोड़ा कुछ खामी है मैं कर सकता हूँ तो वो मैं कर सकता हूँ, बट मेन जो काम है वो है approve और disapprove. तो इस टैग पे यहाँ पे मुझे सबसे पहले एज ए planning officer यहाँ पे मुझे काम करना होगा approve के लिए। Then इस हाउस होल्ड की सारी डिटेल्स ओपन हो जाएगी। जो फॉर्म आपकी सर्वेयर ने फिल किया है वो सारी डिटेल्स यहाँ पे है। Household code, household number, mobile numbers, marital status, religion, इसका आ, सब कुछ है। बीपीएल स्टेटस है, फैमिली डिटेल्स, इसके बाद number of family members total में कितने हैं, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर भी हो सकते हैं, वो सारी डिटेल्स है। Then number of children by age group इतने हैं, एज ग्रुप यानी सिक्स टू टेन एक बच्चा है और अलेवन टू थर्टीन एक बच्चा है। इस फैमिली में दो ही बच्चे हैं जो हमारे थ्री टू एटीन ईयर्स में फॉल होते हैं। Then migration details, no migration family है। हमें यहाँ पे कुछ नहीं लिखना है, ये सारे सारा कुछ हमें प्रिफिल्ड मिलेगा, हमारे सर्वेयर ने यहाँ पे किया होगा। हमें जस्ट यहाँ पे काम करना है। नंबर पाँच पर जो आता है O S C out of school children details. तो यहाँ पे हम देखते हैं हाउस होल्ड कोड, यानी किस हाउस होल्ड से हम बच्चे अभी जो है वो approve कर रहे हैं, वन फाइव ज़ीरो, यानी ये वाला household code. Then children serial number जो है चाइल्ड का सीरियल नंबर इस पर्टिकुलर फैमिली में, ये यहाँ पर हम देख रहे हैं सब कुछ फिल्ड अप है, कोई यहाँ पे इनकम्प्लीट डेटा नहीं है। तो इस सूरत में हमें क्या करना है, इस आ, इस वाली सर्वे को हमें approve करना है। इन केस इन केस अगर ये इंफॉर्मेशन हमें लगती है अधूरी है, इनकम्प्लीट है, तो हम disapprove कर सकते हैं, disapprove बटन पे क्लिक करके। बट उस सूरत में हमें यहाँ पे disapprove करके यहाँ पे रीज़न देना होगा कि क्यों मैंने disapprove की है। रीज़न भी आपको वहाँ से सिलेक्ट करना होगा, क्या वजह है, इनकम्प्लीट डेटा है, क्या है क्या है, जो भी होगा। बट approve, और इन केस आपने disapprove किया, आपके सर्वेयर के पास एक इंफॉर्मेशन चली जाएगी, वहाँ पे उसको नोटिफिकेशन आएगी ऐप में कि ये वाला जो है household one five zero household code ये आपके planning officer ने disapprove किया है, किस वजह से, वो वहाँ पे रीज़न दिया गया होगा, रीज़न ये है, तो वो दोबारा उसको फिलअप करेगा और रिसेंड करेगा। बट यहाँ पे सब कुछ डिटेल्स पूरी तरह फिलअप है, तो हम यहाँ approve करेंगे।
यहाँ पे देखिए green tag data for household code 150 has been approved. यही सबसे पहला काम है और जो आपको पोर्टल पे ही करना है, चाहे आप मोबाइल वेब ब्राउज़र से करोगे या लैपटॉप डेस्कटॉप पे ब्राउज़र पे ही करोगे। ये आ, इसलिए मुझे यहाँ पे दिखाना ज़रूरी था क्योंकि बहुत सारे आ, बहुत सारे planning officers कंफ्यूजन का शिकार हो जाएँगे जब वो मोबाइल ऐप जो हमने इनको Talaash ऐप दी है वहाँ पे ढूँढने की कोशिश करेंगे, वहाँ पे approve ऑप्शन आपको नहीं आएगा। बिल्कुल आ, आसान तरीका है पोर्टल पे लिखना, बाकी आपको सारा प्रिफिल्ड लिखेगा, जस्ट approve करना है। हाँ, ये देख के ही करना है कि जो मैंने approve किया है वो वाकई फिल्ड है कि नहीं है। तो इस सूरत में आप इस तरह कर सकते हो। और यहाँ पे देखिए बाकी जो चीज़ें हैं वो मैं अब यहाँ पे स्टेटस आया अप्रूव्ड। अप्रूव्ड के बाद जो भी चीज़ें हैं वो दूसरे वीडियो में, ये वीडियो बड़ा हो जाएगा, वो हम मोबाइल ऐप पे ही दिखाएंगे क्योंकि एक बार सब कुछ दिखाना आपके लिए भी बोर बन जाता है और फिर समझने में दिक्कत आती है, और वो हम मोबाइल ऐप से ही करेंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट वीडियो आएगा वो भी आप ज़रूर देखिए और ये वीडियो देखने के बाद दूसरों के साथ प्लीज़ शेयर भी कीजिए। Thank you. उम्मीद है कि आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन पे भी दबाइए ताकि मेरे आइंदा आने वाले वीडियो जो भी हमारे education के साथ रिलेटेड है तो मैं कोशिश करता हूँ कि अपने जो जितने भी साथी हैं उनके साथ ये बातें शेयर करने और ताकि उन्हें आसानी हो जाए। टेक्निकल नो how खासकर जिनको नहीं है उनको आसान तरीके से ये बातें सिखाने के लिए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर कोई खामी फिर भी आपको किसी जगह कोई कंफ्यूजन या कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you.